नमस्कार, आज हम बना रहे हैं वेज़ेटेबल पुलाव वेज़ेटेबल पुलाव बनाने के लिए हमें जिन चीजों की जर्रत है वो है हर्य मिटर, प्यास, बासमती चावल, कटी हुई सबजियां, अदरक, नमक, गरम मसाला, लाल मिर्च, जीरा, दालचिनी और घी वेज़ेटेबल पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले हम एक माइक्रोवेव सेफ बोल लेंगे और इसमें हम घी डालेंगे इस घी को हम माइक्रोवेव में 30 सेकंड के लिए पहले गरम करेंगे घी अग गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे जीरा और दालचिनी और फिस इसे 30 सेकंड के लिए गरम करेंगे यह हमारा जीरा यहां भून गया है अब हम इसमें एड करते हैं प्याज अद्रक रड चिली पाउडर गरम मसाला पाउडर और इसे हम ढख कर 2 से 3 मिनट के लिए पहले पकाए लेंगे फुल फ्लेम 100 परसेंट पाउडर पर 2 से 3 मिनट के लिए पका लेंगे यह हमारा प्याज अब लगबग पक गया है अब हम इसे थोड़ा चलाते हैं फिर हम इसमें अपनी सबजियां डालेंगे जिसमें हमने मटर लिया हुआ है साथ में थोड़े मिक्स वेजिटेबल भी हमने लिए हैं इसे हम फिर अच्छे से मिला लेंगे और हम इसके सॉल्ट को भी अभी अध्जस्ट कर लेंगे नमक भी हम अभी आड़ करेंगे अब हम इसे ढख कर फिर पकाना है दो तीन मिनट हम इसे ढख कर फिर पकाएंगे यहां पर भी हम अपना माइक्रोवेव फुल फ्लेम पर मिंटेन करेंगे हंड़ेट पर पर इसे हम कुक करेंगे यह तीन मिनिट हो गया है और हमारी सबजियां भी अब लगभग पक चुकी है इसे हम बाहर निकालते हैं यह सबजियां हमारी लगभग अब पक चुकी है इसमें हम चावर लैड करेंगे इसे मिक्स करने के बाद एक मिनिट और माइक्रोव कर लेंगे बस इसे हम एक मिनिट के लिए और माइक्रोव करेंगे एक मिनिट हो चुका है और हमारा चावल भी अब इसमें मिक्स हो गया है अब हम इसे बाहर निकालेंगे और इसमें पानी आड़ करेंगे और इसे फिर से चड़ा देंगे पानी हम बिल्कुल चावल के डबल लेते हैं अगर हमने एक कप चावल लिया है तो दो कप पानी आधा कप चावल लिया है तो एक कप पानी और अब हम इसे खुला में पकाएंगे इस वक तब इसे हमें धकना नहीं है धकने से सारा पानी भारा जाएगा इसे हम खुले में साथ से आठ मिनट पकाएंगे यह हमारा चावल बन गया है इसमें साथ मिनट पूरे हो गया है चावल में टाइमिंग हमें देखने पड़ती है हमने कितनी क्वांटिटी लिया है उसके हिसाब से अगर अब ही हमने यहाँ पर आधा कप चावल यूज किया है तो हमने छे से साथ मिनट लिया है अगर हम एक कुछ आगा इसमें घर साम हमारी साथ मिनिट हमें इसको बिना ढखे पकाया है लाज्ट के एक मिनेट या लास्ट का दो मिनत हम इसे ढख देंगे इसमें हमने और लगा दिया और अब हम लास्ट के दो मिनट हम इसमें और कुक करेंगे इससे हमारा चावल बिलकुल खिला-खिला बनके आएगा दो मिनट हमारा चावल पग गया है हम इसे एक या दो मिनट अभी माइक्रोवेब में छोड़ेंगे जो इसके स्टैंडिंग टाइम होगी क्योंकि इस समें भी चावल की कुकिंग हो रही होती है दो मिनट के बाद हम इसे बाहर निकालेंगे अब हम इसे जरा सा शेक कर लेंगे पहले अब हम इसे अपने सर्विंग प्लेट में लगाएंगे वेजेटेबल फुलाओ बनाने के लिए हमें जिन चीजों के जरुरत है वो है बासमती राइस एक कप ग्रीन पीस वन फोट कप मिक्स सबजियां हाफ कप ग्रेटेट जिंजर एक इंच पीस अनियन चॉप्ट दो मीडियम रेट चिली पाउडर हाफ टीस्पून गरम मसाला हाफ टीस्पून सिन्नमन स्टेक दो इंच के क्यूमिन सीट्स हाफ टीस्पून सॉल्ट टू टेस्ट और घी टू टीस्पून वेजेटेबल पुलाव बनाने के लिए हम सबसे पहले एक माइक्रो वेट सेफ बोल में घी लेंगे और उसे थर्टी सेकंड के लिए गरम करेंगे फिर हम उसमें कूमिन और सिन्नमन डाल कर 32-40 सेकंड कोप करेंगे फिर हम इसमें अनियन, जिंजर, ग्रीन एंड रेड चिली, गरम मसाला डालेंगे और 100% माइक्रो में 2-3 मिनट के लिए कोप करते हैं फिर हम इसमें ग्रीन पीस और अपने मिक्स सब्सियों को डालेंगे और फिर कवर करके 2-3 मिनट तक पका लेंगे फिर हम इसमें राइस डालेंगे, सॉल डालेंगे और वाटर डालकर 100% माइक्रो वेब में 10-12 मिनट तक पकाएंगे और लास्ट के 1 मिनट हम इसमें कवर करके पका ले रिखते हैं इससे हमारी वेजिटेबल पलॉव बिलकुल फलफी और अच्छी बन जाती है